Hey guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। दोस्तों, अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा Pigmentation हो गई है या फिर आपका फेस बहुत ज़्यादा डल नज़र आने लगा है तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही ज़्यादा ईजी सा और डीआईवाई क्लेंजर। इस क्लेंजर को आप अपनी स्किन पे अप्लाई करोगे तो आपकी स्किन से जितनी भी डलनेस है वो रिमूव हो जाएगी। साथ ही अगर आपका फेस बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड हो गया है या फिर टैनिंग है आपके फेस पे या किसी भी तरह के स्पॉट्स हैं वो सारे रिड्यूस हो जाएंगे। तो इस क्लेंजर को बनाने के लिए हमारा फर्स्ट इंग्रेडिएंट है दही, यानी कि योगर्ट। ये मेरे घर का दही इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो पैकेट वाला भी इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों, दही में लैक्टिक एसिड होता है और बहुत सारी स्किन ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। दही हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा क्लियर बनाता है, हमारे पोर्स को टाइटन अप करता है। अगर आपके फेस पे एंटी एजिंग की प्रॉब्लम है तो आप दही का इस्तेमाल करिए, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा ले लिया है दही, आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ले सकते हो। अब हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है लेमन। तो लेमन हमें कितना चाहिए होगा? सिर्फ four to five drops of lemon मैं इसमें ऐड कर दूंगी। इसके बाद हमें इन दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। दोस्तों, लेमन में होता है विटामिन सी और विटामिन सी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आप विटामिन सी का इस्तेमाल अपनी स्किन पे करते हो तो आपकी स्किन कभी भी डल नहीं नज़र आएगी। या फिर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा Pigmentation है, आपके फेस पे Dark Spots हैं, तो वो प्रॉब्लम भी आपकी दूर हो जाएगी। मैंने अपनी अपने चैनल पे already vitamin C serum review आप लोग के साथ शेयर किए हैं, आप लोग ज़रूर उनको ट्राई करिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा Dark Spots हैं तो आप उन सीरम्स को भी यूज़ कर सकते हो। अच्छा जी, अब बात कर लेते हैं हमें इस क्लेंजर को किस तरह से इस्तेमाल करना है। तो आपको ये क्लेंजर अपनी स्किन पे रब करना है। आप देखोगे आपकी जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा क्लीन एंड क्लियर हो चुकी है। थोड़ा सा अमाउंट आपको लेना है और अपनी स्किन की मसाज करनी है, जिस तरह से हम क्रीम से अपनी स्किन की मसाज करते हैं ठीक वैसे ही। और धीरे धीरे हाथ से आपको अपने पूरे स्किन की मसाज करनी होगी। इस मसाज में आपको कम से कम 10 मिनट देने हैं। 10 मिनट तक अच्छी तरह से आपको अपने पूरे स्किन की मसाज करनी है, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से। उसके बाद आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है। आप देखोगे इंस्टेंटली आपका स्किन बहुत ज़्यादा फेयर हो चुकी है। आपकी स्किन अगर लूज थी तो बहुत ज़्यादा टाइट हो चुकी है। तो आप इस क्लेंजर को ज़रूर इस्तेमाल करिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। I hope दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो कर दीजिएगा लाइक। अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।